अस्सलाम वालेकुम, मैं माहम शहज़ाद। कैसे हैं आप सब लोग। आज हम बना रहे हैं हरी मूंग की दाल पालक, जिसके लिए हमने लिए है हरी मूंग की दाल हाफ के जी, पालक लिए है हमने चार सौ ग्राम, एक हमने बड़े साइज़ की प्याज ले ली थी जिसको हमने बारीक काट लिया है। दो हमने टमाटर ले लिए थे मीडियम साइज़ के, उनको भी हमने बारीक काट लिया है। चार से पाँच हमने हरी मिर्चें ली थी, उनको भी हमने काट लिया। एक टेबल स्पून हमने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। Haldi Powder लिया है हमने हाफ टी स्पून, पिसी हुई लाल मिर्च लिए है हमने वन टेबल स्पून, ज़ीरा पाउडर लिया है हमने वन टेबल स्पून, नमक लिया है हमने हाफ टेबल स्पून। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी को एंड तक लाजमी देखिएगा ताकि आपको समझ में आ जाए कि दाल पालक कैसे बनेगी। सबसे पहले हमने एक पतीली में ले लिया है तेल। तेल लिया है हमने हाफ कप। तेल थोड़ा अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे। प्याज को डाल के हम इसमें अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन कलर होने तक। लो टू मीडियम आंच पे हम इसको फ्राई करेंगे। दस से पंद्रह मिनट लगेंगे प्याज को गोल्डन ब्राउन होने में। तकरीबन भी पंद्रह मिनट हो चुके हैं। प्याज देख लें हमारी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे हरी मिर्चें। हरी मिर्चों को भी डाल के हम इसमें फ्राई कर लेंगे तकरीबन भी तीस से चालीस सेकंड के लिए, ताकि हरी मिर्चों का एक अच्छा सा फ्लेवर इसके अंदर आ जाए। हरी मिर्चें अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, और लहसुन अदरक के पेस्ट को भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि इसकी अच्छी सी खुशबू आने लगे। पंद्रह से बीस सेकंड हो चुकी हैं, लहसुन अदरक के पेस्ट की बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे टमाटर, और टमाटरों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर, और हम इसको ढककर पका लेंगे जब तक हमारे टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते। टमाटरों को सॉफ्ट होने में तकरीबन भी पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, टमाटर हमारे बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर मसाले डाल देंगे। सबसे पहले हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, फिर हम इसके अंदर डालेंगे नमक, फिर हम डालेंगे इसके अंदर ज़ीरा पाउडर और Haldi Powder डाल देंगे। इन सब चीज़ों को हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे ताकि मसालों का फ्लेवर अच्छे से इसमें आ जाए। अब हमने यहाँ पर ले ली है दाल। दाल को हमने अच्छे से पानी से तीन से चार मरतबा वॉश कर लिया था ताकि इसमें से डस्ट वगैरह सब साफ़ हो जाए। अब हमने इसके अंदर डाल देनी है दाल। हमने यहाँ दाल के साथ ही थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है। पानी हमने इस वजह से डाला है ताकि दाल हमारी गल जाए। पानी हमने इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डाला, बस इतना डाला है कि दाल हमारी नीचे रहे पानी से। बस थोड़ा सा ही पानी हमने दाल से ज़्यादा रखा है इसमें। यहाँ हमने पालक ले ली है। पालक को हमने अच्छे से काट के धो लिया था और हमने छन्नी में रख दिया था ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए। अब हम इसके अंदर डाल देंगे पालक। पालक डाल के बस हम इसको एक दफ़ा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके हम इसको ढक देंगे और ढककर हम इसको पका लेंगे thirty to forty five minutes के लिए, ताकि जो दाल है हमारी वो गल जाए। पालक तो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी, लेकिन दाल गलने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो हम दाल के गलने तक का इंतज़ार करते हैं और इसको ढक देते हैं और लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हम इसको पकाएंगे ढककर।
तकरीबन भी पैंतालीस मिनट्स हो चुके हैं। अब हम इसका ढकना खोल के देख लेते हैं कि दाल हमारी कहाँ तक पहुँची। दाल हमारी अच्छे से गल चुकी है और पालक भी हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है और इसका कलर भी देखें कितना अच्छा हो चुका है। अब हमने यहाँ पर हरी मिर्ची ले ली थी दो से तीन, हमने उनको बारीक काट लिया है। हरी मिर्ची डाल देंगे हम इसके अंदर और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से दाल के अंदर और दाल का चूल्हा हम बंद कर देंगे। अब हम इसकी Bhagar बना लेते हैं। Bhagar बनाने के लिए हमने लिया आधा कप तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। फिर हम इसके अंदर डाल देंगे गोल मिर्च। गोल मिर्च लिए हमने चार से पाँच और चार से पाँच हमने लहसुन के जवे ले लिए थे जिनको हमने बारीक काट लिए। इन दोनों चीज़ों को हम तेल में डाल के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। लहसुन का कलर चेंज होने तक और अच्छे से खुशबू आने तक हम इनको फ्राई करेंगे। लहसुन का कलर हो गया चेंज और अच्छे से खुशबू भी आने लगी है इन दोनों की। अब हम इसको डाल देंगे दाल पर और दाल को डिश आउट करके दिखाते हैं। ये हमारी बहुत ही मज़ेदार सी हरी मूंग की दाल पालक बनके तैयार हो गई है। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को मस्त लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और रेसिपी को लाजमी ट्राई करें और कमेंट्स में बताएं कि रेसिपी आपको कैसी लगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।